Friend welcome to back our YouTube channel. Freshers के लिए जॉब का वैकेंसीज मैं लेके आ गई हूँ। सो बेसिकली यहाँ पे जो जॉब का वैकेंसीज तुमको दिखाई देगा डायरेक्ट तुम्हारा सिलेक्शन होने वाले हैं। ओके, कैसा तुमको बेसिकली अप्लाई करना पड़ेगा, सिलेक्शन प्रोसीड्योर क्या रहने वाले और तुम्हारा बेसिकली कौन कौन ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, सारे डिटेल्स इन दिस वीडियो में शेयर करने वाले। बट उसके पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इतना अच्छा जॉब का वैकेंसीज तुम लोगों के लिए शेयर कर रही हूँ, सो प्यारा सा लाइक करवा देना क्योंकि ज़्यादा ही वैकेंसीज आ रहे हैं, सो इसीलिए तुम लोगों के लिए वीडियो शेयर कर रही हूँ। ओके, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशंस को अपडेटेड पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। सो, अभी मैं स्टार्ट करती हूँ बेसिकली कैसा तुमको बेसिकली अप्लाई करना पड़ेगा, सिलेक्शन प्रोसीड्योर क्या रहने वाले, सारे डिटेल्स इन दिस वीडियो में शेयर करने वाले हैं। चलो let's start.
करने से पहले एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, YouTube channel job go 4U channel को सब्सक्राइब नहीं किया, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करना, इसमें क्या होगा, तुम्हारा सब्सक्राइब हो जाएगा। आप देखिए बेल आइकन यहाँ पे क्लिक करके उसके बाद तुम्हारा ऑल यहाँ पे क्लिक करना, इसमें क्या होगा, सारे नोटिफिकेशन को दिखाई देगा, मैं वीडियो अपलोड करूंगा, सारे नोटिफिकेशन को दिखाई देगा। ओके।
सो फ्रेंड, पहला जो जॉब का वैकेंसीज के बारे में बताएंगे, basically central manufacturing technology institute के तरफ से जॉब का वैकेंसीज आ रहा है, जिसमें तुम्हारा बेसिकली सिलेक्शन प्रोसीड्योर जो होने वाले वॉकिंग इंटरव्यू होगा। और यहाँ पे जो वैकेंसीज आ रहे हैं बेसिकली स्क्रीन में देख सकते हो, अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए यहाँ पे जॉब का अपॉर्चुनिटीज आ रहे हैं, जिसमें तुम्हारा बहुत सारे ट्रेड एलिजिबल है। और यहाँ पे जो वैकेंसीज आ रहा है डिप्लोमा के लिए भी है और उसके साथ तुम्हारा ग्रेजुएट वाले के लिए भी है। सो यहाँ पे देख सकते हो तुम्हारा computer science engineering, electrical and electronics engineering, electrical engineering, electronics and communications engineering, electronics and instrumentation engineering, electronics and telecommunications engineering, electronics engineering, then तुम्हारा metallurgical engineering, mechanical engineering, library science, ऐसा करके देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे ब्रांच के लिए जॉब का अपॉर्चुनिटीज आ रहे हैं। जिसमें देख सकते हो तुम्हारा क्वालिफिकेशन जैसा बोल रहा है, बीई वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, जिन लोग बीटेक कंप्लीट किए उन लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो बीई बीटेक और equivalent, that's mean engineering degree जिन लोग कंप्लीट किए अप्लाई कर सकते, डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते, जिसमें तुम्हारा जो जॉब पोजीशंस जो होगा बेसिकली टेक्नीशियंस। ओके, सो यहाँ पे देख सकते हो इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के मार्फत तुम्हारा सिलेक्शंस होगा। इंटरव्यू का डेट भी यहाँ पे मेंशन है, 14 जून 2023 इंटरव्यू होगा। रजिस्ट्रेशंस पहले तुमको करना पड़ेगा, सो रजिस्ट्रेशंस का टाइम भी यहाँ पे मेंशन है, 9 से तुम्हारा बेसिकली स्टार्ट होगा, 9 एम से बेसिकली स्टार्ट होगा। और यहाँ पे एड्रेस भी मेंशन किए, जैसे यहाँ पे देख सकते हो बेंगलोर लोकेशंस में इंटरव्यू होगा। ओके, सो दिस एड्रेस में जाके तुमको बेसिकली इंटरव्यू अटेंड करना पड़ेगा। ओके, और इंटरव्यू का डेट यहाँ पे देख सकते हो, नेक्स्ट जो है तुम्हारा 11 से लेके तुम्हारा 13 तक जितने सारे वैकेंसीज है उसके लिए बेसिकली 15 जून होने वाले। बट हमारा मतलब है इंजीनियरिंग वाले देखेंगे तब इंजीनियरिंग के लिए बेसिकली 14 जून बेसिकली इंटरव्यू चलेगा। इंटरव्यू होगा तुम्हारा वेडनेसडे और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पहले होगा, सो 9 एम से पहले तुमको बेसिकली दिस एड्रेस में तुमको रीच करना पड़ेगा। ओके।
देखो स्टाइपेंड भी मिलेगा, सो don't worry. Stipend के साथ तुम्हारा बेसिकली अप्रेंटिस ट्रेनिंग में जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी मिलता है। सो नेक्स्ट जो जॉब का वैकेंसीज तुमको दिखाई देगा उसमें तुम अप्लाई करने से प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी होता है फ्रेशर्स लोगों को ज़्यादा हायर नहीं करता है, सो इसीलिए प्रॉब्लम होता है। सो जॉब लगेगा तो अच्छा बात है, क्योंकि वन ईयर्स तुम्हारा ट्रेनिंग टाइम रहता है, अप्रेंटिस ट्रेनिंग का जो ड्यूरेशंस रहता है one years. So one years complete हो जाने के बाद एज ए एक्सपीरियंस कंसिडर्ड होता है। सो उसके बाद जॉब, अ, तुम्हारा जो फाइंड आउट करना आसान हो जाएगा, इसीलिए मैं बोल रही हूँ। सो जो लोग एलिजिबल है ज़रूर जाना। ओके, सो यहाँ पे देख सकते हो तुम्हारा जो ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए बेसिकली स्टाइपेंड जो मिलेगा नाइन थाउजेंड पर मंथ तुमको स्टाइपेंड मिलेगा। पहला वन से सिक्स मंथ तक तुम्हारा नाइन थाउजेंड, उसके बाद सेवन मंथ से तुम्हारा ट्वेल्व मंथ तक बेसिकली ट्वेल्व थाउजेंड पर मंथ तुमको मिलने वाले हैं। डिप्लोमा के लिए बेसिकली देखेंगे तब तुम्हारा एट थाउजेंड पर मंथ पहला वन से सिक्स मंथ, देन तुम्हारा सेवन टू ट्वेल्व मंथ देखेंगे तब तुम्हारा टेन थाउजेंड पर मंथ तुमको मिलने वाले। अदर स्ट्रीम के लिए भी यहाँ पे देख सकते हो स्टाइपेंड सेम बोल रहे हैं। ओके, नेक्स्ट जो पॉइंट है यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जैसा बोल रहे हैं, ग्रेजुएशन जो लोग कंप्लीट किए उन लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा भी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। बट यहाँ पे मेंशन है after June, after June two thousand twenty pass out student यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स तुम्हारे पास होना चाहिए। ओके, और जो लोग M E, M tech, that's mean higher study किए, किए उन लोग यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। जिन लोग जॉब कर रहे हैं उन लोग भी अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि अप्रेंटिस ट्रेनिंग का रूल ऐसा ही होता है। ओके, फ्रेश, बेसिकली फ्रेश वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं जिसके पास एक्सपीरियंस भी नहीं है। ओके, और ग्रेजुएशन जैसा, ग्रेजुएशन और डिप्लोमा जैसा देखेंगे, देख सकते हो टू थाउजेंड ट्वेंटी के बाद। ओके, सो आफ्टर तो टू थाउजेंड ट्वेंटी करके मेंशन है। ओके, सो आफ्टर टू थाउजेंड जून टू थाउजेंड ट्वेंटी के बाद जिन लोग कंप्लीट किए फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ अप्लाई कर सकते हैं। ओके, इंटरव्यू अटेंड करने से पहले तुमको पहले एन ए टी एस पोर्टल में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना पड़ेगा। सो यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हो, this is the website. This website में जाके तुमको पहले एन ए टी एस पोर्टल में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के टाइम में तुम्हारा Aadhaar card, PAN card, voter card, then तुम्हारा, अ, तुम्हारा जो मोबाइल नंबर प्रॉपर सारे तुमको डिटेल्स फिल करना पड़ेगा। और उसके बाद तुम्हारा डिटेल्स फिल हो जाने के बाद यूज़र आईडी एंड पासवर्ड मिल जाएगा। उसके बाद यूज़र आईडी एंड पासवर्ड डाल के तुमको बेसिकली अप्लाई करना पड़ेगा। After successful, uh, enrolment the candidate will be provided with a student enrolment number. So student enrolment number जो तुमको बेसिकली मिलेगा उसी नंबर तुमको लेके इंटरव्यू के टाइम में जाना पड़ेगा। ओके, सो ऐसा ही है, देख सकते हो, और ज़्यादा कुछ नहीं है, बस इतना तक ही है। ओके, नेक्स्ट जो जॉब का अपॉर्चुनिटी आ रहा है बेसिकली कम्प्लीटली जिन लोग फ्रेशर्स हैं उन लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पे तुम्हारा अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए जॉब का अपॉर्चुनिटी आ रहा है, जिसमें देख सकते हो ई टी डी सी और तुम्हारा सी एफ आर कंबाइंड करके यहाँ पे जॉब का वैकेंसीज आ रहा है चेन्नई लोकेशंस के लिए, देख सकते हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो बेसिकली। ओके, सो यहाँ से तुम्हारा जो जॉब का वैकेंसीज आ रहा है जिसमें तुम्हारा बी वाले अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और देख सकते हो तुम्हारा B E computer science engineering, B E information technology, B E electronics and communication engineering, B E electrical and electronics engineering. So यहाँ पे देख सकते हो नंबर ऑफ अप्रेंटिस ट्रेनिंग का जो वैकेंसीज है यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हो नाइन थाउजेंड करके पर मंथ तुमको मिलेगा। ड्यूरेशन जैसा रहता है one years. Okay, Chennai locations में तुमको जाके काम करना पड़ेगा। ओके, और एज के बारे में भी मेंशन है, देख सकते हो minimum twenty two and maximum up to twenty six years तक जिन लोग बेसिकली एज के बारे में यहाँ पे मेंशन है। So minimum twenty two and maximum up to twenty six. Okay, passing year के बारे में भी मेंशन है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन एंड तुम्हारा टू थाउजेंड ट्वेंटी टू जिन लोग बेसिकली कंप्लीट किए उन लोग अप्लाई कर सकते हैं। बट यहाँ पे मेंशन है, देख सकते हो तुम्हारा Tamil Nadu candidate only. Okay, so only for Tamil Nadu candidate यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, बाकी स्टेट यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। सो जिन लोग तमिलनाडु कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं। बट पहला जो वैकेंसी था उसमें तुम्हारा बेसिकली इंडिया के अंदर एनी स्टेट अप्लाई कर सकते हो, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। बट इसमें तुम्हारा basically only for Tamil Nadu candidate apply कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसीड्योर क्या होने वाला है, डायरेक्ट तुम्हारा सिलेक्शन होगा, जिसमें तुम्हारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले होगा, उसके बाद तुम्हारा इंटरव्यू होगा, उसके बाद तुम्हारा मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। ओके, सो यहाँ पे देख सकते हो बाकी डिटेल्स यहाँ पे सारे डिटेल्स यहाँ पे मेंशन किए। सिलेक्शन प्रोसेस ऑन यहाँ पे देख सकते हो तुम्हारा डेट भी यहाँ पे मेंशन है। ओके, सो सिक्सटीन जून two thousand twenty three ten M, okay ऐसा करके मेंशन है, जिसमें देख सकते हो तुम्हारा टेस्ट होगा जैसा यहाँ पे मेंशन है सारे डिटेल्स, और ज़्यादा कुछ नहीं है, बस इतना तक ही है। और नेक्स्ट जो पॉइंट यहाँ पे तुम्हारे सिलेक्शन प्रोसेस के टाइम में तुम्हारा जो रेज्यूम, then तुम्हारा डिग्री जिन लोग कंप्लीट किए उन लोगों का जो ऑल सेमेस्टर का मार्कशीट, then तुम्हारा certificate, Aadhaar card, bank account भी लेके जाना पड़ेगा, जिसमें तुम्हारा पासबुक का फर्स्ट पेज और तुम्हारा जो चेक बेसिकली है, चेक लीफ जो है बेसिकली वो भी लेके जाना पड़ेगा। मतलब उसमें दोनों से एक लेके जाने से भी हो जाएगा, जिसमें पासबुक का फर्स्ट पेज भी ले सकते हो, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। ओके, और कुछ S C S T O B C category है तो कम्युनिटी ए सर्टिफिकेट भी लेके जाना पड़ेगा, ऐसा ही है। और कुछ नहीं है ज़्यादातर, अब मैं बता चुकी हूँ। और यहाँ पे अदर बेनिफिट भी यहाँ पे इंक्लूडिंग होगा, जिसमें देख सकते हो तुम्हारा एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी मिलेगा, स्टाइपेंड तो मिलेगा ही, ओके। और उसके साथ तुम्हारा लीव भी मिलेगा, उसमें तुम्हारा देख सकते हो medical sick, medical fitness certificate सारे यहाँ पे तुम्हारा इंक्लूडिंग रहेगा, जिसमें तुम्हारा लीव भी मिलेगा, अच्छा बात है, ओके। और ज़्यादा कुछ नहीं है, ओके। जिन लोग एलिजिबल है जाके ज़रूर अप्लाई करना। बट पहले मैं बता चुकी हूँ जितने सारे वैकेंसीज़ के बारे में बताऊँगी, बता चुकी हूँ, सॉरी, जितने सारे वैकेंसीज़ के बारे में मैं बता चुकी हूँ, सारे वैकेंसीज तुम्हारे एन ए टी एस पोर्टल में ही मेरे को दिखाई दिया। सो पहले तुमको क्या करना पड़ेगा, एन ए टी एस पोर्टल में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना पड़ेगा, मैंडेटरी है। उसके बाद, उसके बाद तुम्हारा प्रोसीड्योर जो भी होगा, तो एन ए टी एस पोर्टल में अभी भी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं किया, सो जाके एन ए टी एस पोर्टल में रजिस्ट्रेशन कर लेना, क्योंकि वहाँ पे तुम्हारा बहुत सारे अप्रेंटिस ट्रेनिंग का अपॉर्चुनिटीज मिलता है। सो उसमें तुम जा डायरेक्ट तुम अप्लाई कर सकते हो, ओके। सो प्रॉब्लम नहीं होगा, इसलिए मैं बोल रही हूँ। जिन लोग फ्रेशर्स है जॉब के लिए ढूंढ रही हो, सो उन लोगों के लिए मैं बता रही हूँ। बेसिकली तुम्हारे पास एक्सपीरियंस नहीं है, so as a apprentice training as a experience consider होता है, तो उसके बाद तुम्हारा जॉब ढूंढना आसान हो जाता है। सो इसीलिए बोल रही हूँ एन ए टी एस पोर्टल में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेना, और उसके बाद तुम्हारा अप्रेंटिस ट्रेनिंग का जो जितने सारे प्रोग्राम उन लोग बेसिकली पब्लिश करता है, उतने सारे प्रोग्राम तुम बेसिकली पार्टिसिपेट कर लेना। उसके बाद तुम्हारा जॉब ढूंढना आसान हो जाएगा, क्योंकि स्टाइपेंड मिलेगा तो अच्छा बात है, और उसके साथ तुम्हारा एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी मिले, मिल जाएगा तो अच्छा बात है, इसीलिए मैं बोल रही हूँ, ओके। सो आई होप मैं सारे डिटेल्स कवर कर चुकी हूँ। सो इसमें भी कुछ डाउट है सो कमेंट बॉक्स में बताना, मैं हमेशा रिप्लाई करने के लिए कोशिश करूँगी। और वीडियो पसंद लगा तो प्यारा सा लाइक करवा देना, और ऐसा नया नया जॉब का अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। और जिन लोग मेरे टेलीग्राम ग्रुप में कनेक्ट नहीं हो, डायरेक्ट टेलीग्राम ग्रुप में भी कनेक्ट हो सकते हो, जिसमें तुम्हारा बहुत सारे जॉब का वैकेंसीज दिखाई देगा। But friend free of cost है, एक भी पैसा देने का ज़रूरत नहीं है, लिंक डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो फिर से आएंगे एक नया जॉब अपॉर्चुनिटी लेके। सो bye, take care, all the best.